ओके स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे 12th math exercise 2.3 matrices question 3। तो इतना बड़ा क्वेश्चन दिया है, ठीक है, तो हम डायरेक्टली सॉल्व करेंगे। तो let cost of one pencil x rupees, cost of one pen y rupees, cost of one eraser z rupees. पहले ये लिखते हैं, फर्स्ट कंडीशन पे आ जाते हैं, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ 4 पेंसिल दी है, ओके, 4 पेंसिल दी है मतलब four x and 3 pen three y two eraser two z, that is equal to 60 rupees बोला है, तो इक्वेशन 1 है। अभी ये फर्स्ट कंडीशन है, ठीक है। एंड बाय सेकंड कंडीशन क्या दिया है, कॉस्ट ऑफ 2 पेंसिल यानी two x, four pen, four pen, okay, four y आएगा, four y plus six eraser six z and that is equal to 90। Okay, तो अब इसके बाद हम इसको थोड़ा और सॉल्व कर सकते हैं, 2 डिवाइड बाय 2 भी कर सकते हैं यहाँ पे, राइट, इसको और छोटा कर सकते हैं। तो 2 को बाहर लिया, बचेगा एक plus two y plus three z is equal to 90। तो इसको कट करेंगे 45 आ जाएगा। तो हमारा सेकंड इक्वेशन आएगा एक plus two y plus three z is equal to 45, equation 2। Okay, तो अभी इक्वेशन 3 पे जाते हैं। बोला है उन्होंने cost of 6 pencil, okay, यानी six x and two pen two y plus three eraser three z, that is equal to 70 rupees, equation 3। Clear? तो हमको राइट, तो हमको सारे इक्वेशन मिल गया। तो अब इसको प्रॉपरली एक जगह पे लिखते हैं, फिर मैट्रिक फॉर्म पे लिखते हैं। देखो, ओके, तो मैंने इक्वेशन 1, इक्वेशन 2, इक्वेशन 3 को लिखा उधर जो हमको मिला, राइट। उसके बाद इसको मैट्रिक फॉर्म पे लिखना है। देखो कैसे लिखना है। यहाँ पे दिया है 4, यहाँ पे है 3, यहाँ पे है 2 एंड यहाँ पे 60, एंड सेकंड का है 1 एंड यहाँ पे 2, यहाँ पे 3, यहाँ पे 45।
और यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे सेवेंटी। क्लियर? ये मैट्रिक फॉर्म पे लिखा मैंने और ये मैंने फॉर योर अंडरस्टैंडिंग लिखा, रो वन, रो टू, रो थ्री। अभी हम यूज करेंगे रिडक्शन मेथड। क्या करना है यहाँ पे, कोई भी थ्री एलिमेंट को जीरो लेके आना है। यहाँ पे इसको जीरो, इसको जीरो, इसको जीरो, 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 ऐसे मेक प्रॉपर थ्री एलिमेंट जीरो। ठीक है, इसको जीरो करना है, बट हम अब दिमाग यूज कर सकते हैं। ऐसे करने के अच्छा यहाँ पे मुझे जीरो आ रहा है, ठीक है, अगर मैं इसको सब्ट्रैक्ट करूंगा टू माइनस टू जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे थ्री माइनस थ्री जीरो हो जाएगा, मतलब मेरे को यहाँ पे जीरो मिल रहा है, स्टार्टिंग में दो जीरो इधर आ रहा है। मतलब हम क्या करेंगे, ये नहीं करेंगे बट ये करेंगे, ये साइड का करेंगे। तो याद रखो ये स्टैंडर्ड है, ये जो है यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो है, ये है स्टैंडर्ड, ऐसा रहता है, पहले यहाँ पे फिर बाद में यहाँ पे फिर बाद में यहाँ पे, ऐसे करना स्टैंडर्ड रहता है। बट हम अपना दिमाग यूज करेंगे, दिमाग यूज करके इजी वे से कैलकुलेट करेंगे, राइट। कंपलसरी नहीं कि ऐसे आना है, थ्री एलिमेंट जीरो करना है प्रॉपर, ऐसे जगह पे आना चाहिए हमारा इक्वेशन सॉल्व हो जाए, ठीक है। तो अभी यहाँ पे इसको और इसको जीरो करना है, तो रो थ्री को चेंज करते हैं, रो थ्री बनेगा, अ, रो थ्री माइनस रो टू, तो ये two minus two zero, three minus three वो भी जीरो आएगा, ठीक है। इसकी वजह से ऐसे करना है, ठीक है, याद रखो। तो नॉर्मली ऐसे करते हैं टीचर लोग, बट यहाँ पे हम दिमाग यूज करेंगे, ठीक है। देखो अभी क्या करना है करके, ठीक है। तो रो थ्री को चेंज कर रहे हैं, रो थ्री माइनस रो टू, यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे रो थ्री है सिक्स, रो टू है वन, सिक्स माइनस वन फाइव, यहाँ पे two minus two minus two zero, यहाँ पे थ्री माइनस थ्री जीरो, ये चेंज नहीं होगा वैसे का वैसे। यहाँ पे भी चेंज करना है पूरा रो थ्री, ओके। सो रो वन रो टू रो थ्री पूरा चेंज करना है। वहाँ पे है सेवेंटी माइनस फोर्टी फाइव, ये आएगा ट्वेंटी फाइव। क्लियर? हमने ये परफॉर्म किया, मतलब बाकी का जो है उसको वैसे का वैसे लिखना है। फोर थ्री टू ये आएगा सिक्सटी, यहाँ पे वन टू थ्री, यहाँ पे फोर्टी फाइव, ठीक है। तो हमको दो जीरो एक ही टाइम पे मिल रहा है, तो ऐसे दिमाग यूज करके करना है, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, ठीक है। तो अभी इसको जीरो करना है, राइट। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे थ्री नहीं है तो अल्टरनेट मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ पे थ्री इंटू टू और ऊपर टू इंटू थ्री, ये बनेगा सिक्स, ये बनेगा सिक्स, सब्ट्रैक्ट जीरो। तो मतलब ऊपर पेंसिल से करते हैं इंटू थ्री, ओके। तो ये रो है, यहाँ पे थ्री चाहिए हमको, राइट। तो यहाँ पे into three into three into three into three, ठीक है। तो पेंसिल से करो, ठीक है, ये सब पेंसिल से करना है। और यहाँ पे हमको टू चाहिए, राइट। तो into two into two into two into two, clear. अब ये थ्री इंटू टू सिक्स बनेगा और ये भी सिक्स बनेगा, हमको यहाँ पे जीरो आएगा, ठीक है। इसके लिए हम ऐसे कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा पेंसिल से करो, ठीक है, या फिर दिमाग में करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी हमारा रो टू को चेंज करना है, ये है row one, row two, row three, इसको चेंज करना है, इसको जीरो लेके आना है। तो रो टू को चेंज कर रहे हैं और यहाँ पे two time two time row two, ये टू टाइम रो टू, बीच में माइनस, यहाँ पे थ्री टाइम रो वन, राइट। बस ये लिखना है, बस आ, बाद में इसका टेंशन नहीं लेना है। ये कैसे लिखना है, यहाँ पे टू है और ये पूरा रो टू, बीच में माइनस, फिर बाद में यहाँ पे थ्री टाइम रो वन, ठीक है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको क्लियर करते हैं। तो ये क्या आ रहा है, ये आ रहा है टू, इसके साथ two into one two, two minus four into three twelve, ये आएगा माइनस टेन, ओके। ये आ रहा है two into two four minus three into three nine, ये आएगा माइनस फाइव। और हम इसको जीरो करना चाहते थे, ये आ रहा है सिक्स और ये आ रहा है सिक्स, तो यहाँ पे जीरो, राइट। तो ये चेंज नहीं होगा। यहाँ पे forty five into two ninety and six into three ये आ रहा है, अ, एटीन, ये आएगा माइनस नाइन्टी, ओके, क्लियर। तो अभी क्या करना है, ये सब जो पेंसिल से किया सबको इरेज कर दो, ठीक है। अभी कौन सा रो बाकी है, इसको ऐसे का ऐसे लिखो, ठीक है। ये आएगा फोर थ्री टू, 4 3 2, ओके। और यहाँ पे 60 है, यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 0 है, यहाँ पे 0 है, यहाँ पे 25। आई होप ये आपको समझ में आया, राइट। तो कहीं, अ, तीन जीरो प्रॉपर जगह पे लेके आना है, तो अभी हमको 0 आ गया, राइट। तो अभी क्या लिखना है देखो, ठीक है। तो अभी बाय इक्वालिटी ऑफ Matrices अब इसको वापस इक्वेशन के फॉर्मेट में लेके आना है। 4 into x, four x, three into y, three y and plus two z that is equal to sixty. ये हमारा इक्वेशन। यहाँ पे minus ten x minus five y plus zero z that is equal to minus ninety. Third equation है five x plus zero y plus zero z is equal to twenty five. Clear? तो यहाँ से ये इक्वेशन से मुझे एक्स मिलेगा, वो उसको यहाँ पे पुट करके वाई निकालेंगे, फिर उसको ये दोनों को उधर पुट करके जेड निकालना है। देखो उस साइड, ठीक है। तो अब ये इक्वेशन को लेते हैं, फाइव एक्स ये जीरो है, ये भी जीरो है, तो इसको हटा सकते हैं। Five x is equal to twenty five, therefore x is equal to 25 upon 5, 5, ठीक है। तो फाइव एक्स ट्वेंटी फाइव आ रहा है, तो वहाँ पे लिखा five x is equal twenty five, x is equal to twenty five upon five, हमको 5 आ रहा है, तो अब इसको इधर पुट करते हैं, ठीक है, सेकंड इक्वेशन में। यह हमारा फर्स्ट इक्वेशन है, ये सेकंड, ये थर्ड, ओके। तो put x is equal to 5 in equation 2, ये हमारा माइनस टेन, एक्स का वैल्यू 5 है, minus five y and that is equal to minus ninety, तो ये बनेगा minus fifty minus five y is equal to minus ninety, so minus five y is equal to minus ninety plus fifty, so minus five y is equal to minus forty, minus minus cut, तो y is equal to forty upon five that is equal to eight. तो y भी मिल गया, x भी मिल गया, उसको इक्वेशन 1 पर पुट करते हैं, ठीक है। तो put x is equal to 5, y is equal to 8 in equation 1। तो हमारा यह है फोर एक्स है 5 plus y, sorry यहाँ पे थ्री है, y है हमारा eight plus two z that is equal to sixty. तो ये आएगा फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, ये आएगा थ्री इंटू एट, ये आएगा twenty four plus two z is equal to sixty, right. तो ये आएगा forty four plus two z is equal to sixty. तो two z is equal to sixty minus forty four, ये आएगा सिक्सटीन, राइट। तो two z is equal to sixteen, z is equal to eight, right. तो हमको तीनों आ रहा है एक्स वाई जेड, तीनों आ रहा है। तो हमारा एक्स आ रहा है फाइव, वाई आ रहा है एट, जेड आ रहा है एट। तो cost of, uh, cost of one pencil five rupees and cost of one pen eight rupees, क्योंकि एक्स, अ, एक्स है एक्चुअली, वहाँ पे एक्स लिख लेते हैं, ठीक है। यह आएगा x that is equal to five rupees, y that is equal to eight rupees and cost of one eraser is equal to z that is equal to eight rupees. ठीक है, I hope ये आपको समझ में आया, राइट। तो यहाँ पे दिमाग यूज करो, अदरवाइज नॉर्मल मेथड में जाओगे बहुत टाइम वेस्ट होगा और आप फंस जाओगे, ठीक है। तो ऐसे सॉल्व करो, ठीक है। तो अभी हम सेकंड प्रॉब्लम पे जाते हैं, देखो, ओके। तो अभी फोर्थ प्रॉब्लम करते हैं। तो यहाँ पे तीन कंडीशन दिया है, तो हमको नंबर फाइंड करना है, ठीक है। तो let first number x, second number y, third number z, according to given condition करके एक ही लाइन पे लिखते हैं, नहीं तो first condition, second condition, third condition लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो according to given condition sum of three number is two. तो फर्स्ट कंडीशन के हिसाब से x plus y plus z is equal to two. Sum मतलब ऐड करना है, सम का मतलब होता है एडिशन, ओके। तो सारे को ऐड करना है। अभी सेकंड दिया है two time second number, okay, two time second number कौन सा है हमारा y, two time second number is subtracted, मतलब minus from, subtracted from first and third, okay. तो इसको एक साइड पर लिखते हैं, फ्रॉम फर्स्ट एंड थर्ड, यानी एक्स प्लस जेड, तो हमको मिल रहा है 8, ठीक है। तो ये 4 मार्क के लिए आएगा। सबसे पहले यहाँ से ये बोर्ड पे दिया, इसको इक्वेशन में लिखना भी आना चाहिए, ठीक है। तो इसको पेशेंटली इसके लिए 10 मिनट डिवोट करो, ठीक है। ये हो गया। तो अभी ये प्रॉपरली नहीं है तो इसको हम प्रॉपरली लिखते हैं, ठीक है। तो ये बनेगा x plus y plus z is equal to 2, तो इसको आगे लिखते हैं x minus two y plus z is equal to eight, हो गया। अब ये प्रॉपरली लिखा हमने, क्योंकि एक्स के बाद वाई उसके बाद जेड, ऐसे लिखना है, क्लियर। तो अभी थर्ड कंडीशन क्या है, 3 time first number is added to 3 time first number, add किया सेकंड एंड थर्ड से, यानी वाई प्लस जेड हमको आ रहा है 4। तो ये इक्वेशन को लिखते हैं, ये आएगा three x plus y plus z is equal to 4। ये है इक्वेशन 1 2 3। तो ओके, तो इन मैट्रिक फॉर्म लिखते हैं। तो यहाँ पे कोएफिशिएंट 1 है, तो 1, इसका भी 1 है, इसका भी 1 है, और यहाँ पे एक्स वाई जेड, क्योंकि यहाँ पे 3 वेरिएबल है एक्स वाई जेड, यहाँ पे है 2, इसके बाद यहाँ पे 1, यहाँ पे माइनस टू, यहाँ पे भी 1 है, और यहाँ पे 8 है, और यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 1 है, और यहाँ पे 4 है, ठीक है, राइट। तो हो गया मैट्रिक फॉर्म। अभी क्या करना है देखो, ठीक है। तो नॉर्मली क्या होता है रिडक्शन मेथड में, यहाँ पे 0 लिख के आना है, 1 2 3, राइट। ये नॉर्मल मेथड है, बट हम दिमाग यूज करेंगे। अगर मैं इसको और इसको सब्ट्रैक्ट करूँगा, ये है रो 1, ये है रो 2, ये है रो 3, इसको तो मुझे यहाँ पे 0 आएगा, 1 माइनस 1 0, 1 माइनस 1 0 मिलेगा, मेरे को दो 0 एक ही, अ, लाइन पे मिलेगा। तो पहले वो करते हैं, ठीक है। तो क्या करना है, रो 2 को चेंज करते हैं, ओके। तो रो 2 को चेंज करते हैं, तो रो 2 को चेंज करते हैं हम, रो 2 माइनस रो 1, ओके। तो क्या आएगा देखो अभी, तो अभी रो 2 का 1 है, तो 1 माइनस 1, 1 माइनस 1 0, माइनस 2 माइनस 1, माइनस 2 माइनस 1, यहाँ पे आएगा माइनस 3, 1 माइनस 1, 1 माइनस 1, ये आएगा 0, ठीक है। यहाँ पे एक्स वाई जेड, यहाँ पे रो 2 8, 8 माइनस 2 वो आएगा 6, राइट। बाकी का जैसा है वैसे का वैसे लिखना है, चेंज नहीं करना है, अभी रो वन है वन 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 टू, और ये है रो थ्री थ्री वन वन, और यहाँ पे है फोर, ठीक है। तो हमको दो जीरो मिल रहा है इधर, तो इसके लिए हम ऐसे कर रहे हैं, ये नॉर्मल मेथड है, ठीक है। तो अभी वापस इसको सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, row three one minus one zero, one minus one zero, मतलब रो थ्री को चेंज करेंगे अभी, ठीक है। रो थ्री को चेंज करेंगे, रो थ्री माइनस रो वन, ताकि हमको यहाँ पे भी जीरो आएगा, ठीक है। देखो अभी, ठीक है, तो अभी ये पूरा चेंज होगा, ये आएगा, रो थ्री को चेंज करना है, तो ये row three and row one, three minus one two, one minus one three minus one two, और यहाँ पे वन माइनस वन वो आएगा जीरो, क्योंकि हमने माइनस लिया बीच में। यहाँ पे वन वन माइनस वन ये भी जीरो आएगा, तो हमको दो जीरो मिल रहा है और ये नहीं बदलेगा। और यहाँ पे ये लाइन में है row three four minus row one है two, okay, four minus two two, पूरा रो थ्री हमने बदल दिया, राइट। तो row one row two row three, तो बाकी का जो है उसको कुछ नहीं करना है, बस वैसे का वैसे ही लिखना है, ठीक है। ये आएगा टू वन सिक्स, तो हमको बहुत सारे जीरो आ गया, देखो यहाँ पे एक दो तीन चार आ गया तीन के बदले में, ठीक है, तो नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो यहाँ से हमको y मिलेगा, यहाँ पे x मिलेगा, उसको पहले इक्वेशन में पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, तो अभी इसको इक्वालिटी ऑफ Matrices से सॉल्व करते हैं, देखो, ठीक है। तो इसके बाद ये लिखो बाय इक्वालिटी ऑफ Matrices, बाद में equation one into x x plus one into y y one into z z, that is equal to two, okay, equation one. उसके बाद यहाँ पे zero x minus three y plus zero z that is equal to six, equation two. Last है two x plus zero y plus zero z that is equal to two, equation three, right. तो अभी हमको यहाँ से x मिलेगा, ठीक है, देखो इस साइड, ठीक है। तो अभी इक्वेशन थ्री निकालते हैं, यहाँ पे two x is equal to two आ रहा है, ठीक है। सो फ्रॉम इक्वेशन थ्री क्या आ रहा है हमको, इक्वेशन थ्री क्या आ रहा है, two x is equal to two, two x is equal to two, so therefore x is equal to two by two that is equal to one, x का वैल्यू वन आ गया, राइट।
तो अभी यहाँ से y का वैल्यू निकालते हैं। From equation 2 minus three y is equal to six, क्योंकि जीरो को काउंट नहीं करना है, जीरो जीरो को काउंट नहीं करना है। So y is equal to six upon minus three, ये आएगा माइनस टू। तो put x is equal to one, y is equal to minus two in equation one, क्या मिलेगा? ठीक है, तो ये है equation one, x plus y plus z is equal to two, equation one है। एक्स है वन एंड वाई है minus two plus z is equal to two, तो ये क्या बनेगा, minus one plus z is equal to two, therefore z is equal to two plus one three आएगा। ओके राइट, तो हमको ये आंसर आ रहा है। So therefore x is equal to one, y is equal to minus two, z is equal to three. Okay, so are the required numbers. ठीक है, तो रिडक्शन मेथड में दिमाग यूज करना है, कहाँ पे इजी स्टेप मिल रहा है, कहाँ पे मुझे ज़्यादा जीरो मिलेगा वो देखना है। तीन जीरो के चक्कर में मत पड़ो, यहाँ पे तीन जीरो आएगा, नॉर्मल मेथड हो, टीचर पढ़ाते हैं ऐसे, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे, वैसे मत देखो कहाँ पे मुझे ज़्यादा जीरो मिलने का चांसेस है। ठीक है, तो अभी हम लास्ट प्रॉब्लम करते हैं। देखो।